तो कल से bgis का लूजर्स ब्रैकेट शुरू होने वाला है, लेकिन राउंड फोर में ही नंबर थ्री पे बैठी हुई टीम है ये night owls करके, जो RINGING कर रही है। और इस वीडियो के एंड तक आपको ऐसा प्रूफ मिलने वाला है कि कोई भी उसको डिनाई नहीं कर सकता। 101% कंफर्म हो जाएगा कि ये टीम RINGING कर रही है और ये बाहर होनी ही चाहिए है। और ये सेम टीम है जो पहले हैकिंग के चलते काफी टूर्नामेंट से बैन भी हो चुकी है। इसी सेम टीम ने सोल को भी मारा था और बहुत सारी सस्पिशियस क्लिप्स निकल के आई थी इनके ऊपर, लेकिन इस बार कुछ ऐसा हाथ लगा है जिसमें सस्पिशंस की कोई गुंजाइश बचती ही नहीं है। 100% कंक्लूसिव प्रूफ है। उसके लिए सबसे पहले आपको लेके चलते हैं night owls के रॉक्सी की आईडी की तरफ, जिसके सिग्नेचर के अंदर आपको यहाँ पे नाम दिखेगा हीरो अंडरस्कोर बीजीएमआई का। और यही सेम हीरो अंडरस्कोर बीजीएमआई अगर आप Instagram पे डालोगे तो इसके लोगो में आपको विन स्मोक की टीम दिखेगी। ये सेम वी और एस वही सेम विन स्मोक के प्लेयर्स के इनिशियल्स हैं जिनको बैन किया गया था हैकिंग के चलते। रूटर के टूर्नामेंट से भी यहाँ पे आपको सारी लिस्ट में इनके सारे प्लेयर्स के नाम दिख जाएंगे, आईडी दिख जाएगी। इनको बैटल एक्सो ने, ग्लेजर गेम्स ने और बहुत सारे पेड स्क्रिम्स ने अपनी तरफ से बैन दे रखा है। नॉडविन के बीजीएमएस वाले लैन इवेंट के टूर्नामेंट से भी डिस्क्वालीफाई हुई थी क्योंकि इनका एक प्लेयर जेरी नाम का ऑस्ट्रेलिया से खेल रहा था, जो कि सख्त रूल्स के खिलाफ था क्योंकि आप बाहर से नहीं खेल सकते हो इंडिया के। और यही वो विनस्मोक के प्लेयर्स की आईडी है जिनको अगर आप अभी भी डाल के देखोगे तो इनमें से काफी प्लेयर्स के नाम बीजीएमआई में आपको एनओ यानी कि night owls के प्लेयर्स में दिखेंगे।
मियो वाली आईडी मिलेगी। नाइट।
और इन्हीं प्लेयर्स में से रैप्टर, शिवा, दिब्बू, जेरी, इन चारों प्लेयर्स का कंफर्म हुआ था कि ये लोग एसटीई से ऑलरेडी खेल चुके थे RINGING करके पहले ही। जब एसटीई की प्लेयर बेकी का पीओवी सामने आ गया था हमारी स्ट्रीम के ऊपर ही, जहां पे इनका ऑडियो म्यूटेड था लेकिन कंट्रोल्स हूबहू मैच करते थे विनस्मोक के रैप्टर के पीओवी के साथ में। और इस गेम के अंदर इसका नाम था बीटीएक्स हाइफर और ये काफी बार इस आईडी से खेला करता था। और ये जो इसने व्हाइट कलर के कपड़े पहन रखे हैं और पिंक कलर का पैन लगा रखा है, इसको भी ध्यान से देखना और याद रखना, ये बहुत काम आने वाला है आगे। और इसी तरह से एक दूसरी प्लेयर एसटीई की कुहू नाम से खेल रही थी जिसका पीओवी सामने आया था और उसके कंट्रोल शिवा से पूरी तरह से मैच करते थे और ये इसी चक्कर से पकड़े गए थे। इनका पूरा लाइनअप एसटीई से दूसरों के स्लॉट पे खेल रहा था और ये BGIS द ग्राइंड से तो डिस्क्वालीफाई हो गए, तो अब इनको फिर से एंट्री मारनी थी, जिसके लिए इन्होंने अब night owls के नाम से पेज बनाया, प्लेयर्स के नए नए अकाउंट बनाए, सारे Instagram अकाउंट इनके न्यू है, किसी पे भी आपको एक दो से ज्यादा पोस्ट देखने को नहीं मिलेंगे। और ये जो बनाया भी इन्होंने अकाउंट, उसमें इन्होंने एक गलती कर दी कि जब आप अपना अकाउंट बनाते हो तो जिस लोकेशन से बनाया जाता है वो उसी डिफॉल्ट लोकेशन को ले लेता है और अकाउंट बेस्ड दिन में दिखाने लग जाता है। और यही चीज हुई night owls के पेज के साथ में, जहां ये ये चीज अपना हाइड करना भूल गए और अकाउंट बेस्ड दिन में लोकेशन दिखाने लगा ऑस्ट्रेलिया की, जिसको इन्होंने बाद में पकड़े जाने के बाद में हाइड कर दिया। और इनके जितने भी विनस्मोक के प्लेयर्स थे सबने अपने यूट्यूब चैनल, Instagram अकाउंट सब कुछ डिसेबल कर रखे हैं। जिस दिन night owls ने 48 पॉइंट्स मार के राउंड फोर में अपनी थर्ड पोजीशन हासिल करी थी, उसी दिन शिवा ने अपने Instagram अकाउंट पे स्टोरी डाली कि उनके 40 प्लस पॉइंट्स हैं और केवल तीन टीम्स के थे, जिसमें से एक night owls है, एक सोल और एक टी है। और जेरी भी खुद से स्टोरी डाल रहा था कि बीजीएमएस में फॉरेन प्लेयर इशू दे के डिस्क्वालीफाई कर दिया था, लेकिन इस बार कोई भी डिस्क्वालीफाई नहीं कर सकता। राउंड टू थ्री से कैसे निकालते हैं, तुम्हारे पापा वेट करेंगे। तो ये प्लेयर्स भी bgis खेल रहे थे, ये भी एकदम साफ है। और अगर इसके बाद में भी तुम्हें यकीन नहीं आ रहा है तो night owls के क्लियो ने अपने चैनल पे ये पीओवी अपलोड किया था, जिसमें मोन्टाज बना के उसने डाली थी bgis राउंड फोर की, और उसमें भी जो कंट्रोल्स थे वो भी विन स्मोक के टाइम के गेम प्ले से पूरे मैच हो रहे थे। देखो कैसे।
ठीक है, इसमें कंट्रोल्स देखना। बैग यहाँ पे, टीम यहाँ पे, ये यहाँ पे, ये यहाँ पे, ये यहाँ पे, ये सब यहाँ पे, ठीक है। अब इसी के टीममेट ने मुझे फोटो भेजी, जो इनका साई नाम का बंदा था। जब ये साई मैंने दिखाया ना विंसमोक वाला साई, इसने अपना Instagram अब डीएक्टिवेट कर रखा है, लेकिन जब ये साई के नाम से खेलता था उसकी ही फोटो का ये, उसी की ही गेम प्ले का ये स्क्रीनशॉट है। वहां पर कंट्रोल्स मैच करो बस।
और अगर इसके बाद भी यकीन नहीं हुआ तो तुम्हें एक और गेम प्ले दिखाता हूँ जो ऑन स्ट्रीम ही मिल गया, जिसका क्लियर पीओवी मेरे पास बाद में आया, जो पुराना गेम प्ले था उस टाइम का जब रैप्टर विनस्मोक वाली आईडी से खेलता था, और उसमें भी जो बैकग्राउंड में आवाज है वो भी जेरी और बाकी टीममेट्स की है विनस्मोक के।
जल्दी अंदर घुसना, ठीक है?
हाँ हाँ अं- अंदर घुसूंगा।
यार मेरे पे थर्ड पार्टी ज्वाइन होती है पहली बार
Thank you.
अंदर घुस।
इसने ही मारा था मेरे को।
इसमें आपको किल फीड में नाम दिख जाएगा बी टी एक्स हाइफर, और इवन जो यहाँ पे मार्क लगाया है वो भी सही क्वालिटी में वी एस दिब्बू नाम है। और जो इसके कैरेक्टर के कपड़े हैं, जो चोटी है, यहाँ तक कि पैन की भी जो स्किन है वो भी हूबहू मैच करती है जो क्लियो ने अपने गेम प्ले में डाला था उससे। और अगर इस सब के बाद में भी यकीन नहीं आ रहा है तो ये बंदा रंगे हाथों तब पकड़ा गया जब मेरी ही स्ट्रीम पे ऑन द स्पॉट हमने क्लियो की आईडी चेक करी और उसके जो क्लासिक के मैचेस थे, मैच रिजल्ट में जाके जब देखा तो उसमें जो नाम था वो एकदम रिसेंट के मैचेस में तो night owls क्लियो आ रहा था, लेकिन जब बाद के मैचेस में गए थोड़ा पुराने मैचेस में तो वहां पे उसका नाम था वही बी टी एक्स हाइफर, जिसका मतलब ये था कि उसने नाम चेंज करा और पहले जब विनस्मोक से खेला करता था वही नाम चेंज करके अभी ये क्लियो से खेल रहा है। और एस टी से भी पहले ये खेल चुका था जिसमें साफ साफ ये पकड़े गए रिंगिंग में। प्रूफ के लिए देखो ये क्लिप।
है
हम्म।
nocleo, ओके। ओ बेटे, पुर, पुराना नाम, ओ बेटे, ओ बेटे, हो गया काम भाई।
पहले के मैचेस दिखाएगा।
क्या बात है, क्या निकाला है भाई, क्या निकाला है इसने, क्या निकाला है भाई इसका।
जल्दी आईडी खोलो, जल्दी आईडी खोलो। आप आईडी खोलो।
ये देखो नेम चेंज जो इसने करा, गुस्सा चढ़ रहा है, मैं अपनी गाली देने वाला था इसको अभी, मुझसे निकलने वाली थी, मेरे को गुस्सा चढ़ रहा है।
यही सेम क्लियो वाली आईडी थी जिसमें अपने टीममेट्स के साथ ही इसने खेल रखा था night owls के नाम से ही पूरा। और यही नहीं, इनका यूट्यूब अकाउंट तक बहुत रिसेंटली बना था।
यूट्यूब, वो तेरी की भाई ये देखो, ये हाइड कर दिया।
इवन इन्होंने ये अकाउंट बेस्ड इन भी हाइड कर दिया था और यहाँ पे भी डेट ज्वाइन देखोगे तो वो अगस्त 2023 की थी। और इन लोगों ने केवल यही वायलेशन नहीं करा, एक वायलेशन इन्होंने और करा जहाँ पे इन्होंने नाम ही चोरी कर लिया, नाम और लोगो दूसरे नाइट आउल से चोरी किया। इवन दूसरे ओरिजिनल नाइट आउल्स के ओनर ने इसके ऊपर स्टोरी भी लगाई कि उनको डिफेम किया जा रहा है, उनका फेक नेम यूज किया गया, लोगो कॉपी कर लिया गया। और क्योंकि राउंड फोर में ही सीधा स्ट्रीम होने लगे इनके मैचेस, इससे पहले सारे इनके ऑफलाइन मैचेस थे तो उसको पता भी नहीं चल रहा था। राउंड फोर के बाद जाके ये चीज इसके सामने आई, जिसके ऊपर इन्होंने पता लगते ही एक्शन लेना स्टार्ट करा अपने एंड से। तो एक बार ना जरा कितनी गंद इन्होंने मचा रखी है वो गिनना शुरू करो। सबसे पहले इंडियन सिटीजनशिप होनी चाहिए BGIS के हर एक प्लेयर के पास में, फिर भी ऑस्ट्रेलिया का प्लेयर ऑस्ट्रेलिया में बैठ के खेल रहा है, वीपीएन आप लगा नहीं सकते, और ऑफकोर्स वीपीएन के बिना ऑस्ट्रेलिया से बीजीएमआई चलेगा नहीं, तो ये वीपीएन भी यूज कर रहे हैं। पास्ट में ये हैकिंग का बैन खा चुके हैं, तो हैकिंग वाला वायलेशन ringing ये ऑलरेडी कर चुके हैं एसटी की टीम से भी और अब नाइट आउल से भी कर रहे हैं। फिर दूसरी टीम का आप नाम चुरा के नहीं खेल सकते, तो वो भी वायलेशन इनकी तरफ से देखने को मिला। तो हर जगह से इन लोगों ने गंद मचा रखा है हमारी कम्युनिटी में, तो किसी ना किसी तरह से तो इनको बाहर करना ही चाहिए हर हालत में। और सस्पिशियस क्लिप्स की तो अभी तक मैंने बात भी नहीं करी। राउंड फोर में जो उन्होंने गलत तरीके से मारा है काफी जगह पे, जिसका कोई रॉ पीओवी नहीं आया, जो उन्होंने पीओवी दिया उसमें कोई साउंड नहीं है, कुछ पता नहीं लग रहा किस तरीके से कैसे मार दिया है। ऐसे प्लेयर्स को अगर सेमीफाइनल्स में भी मौका मिलेगा तो ये सेमीफाइनल से फाइनल्स भी चले जाएंगे। और सोचो BGIS में इनकी फाइनल्स में लैन में अगर रैंकिंग निकल आई गलती से तो क्या हाल होगा हमारी कम्युनिटी का। तो मेरी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है फिर से ऑफिशियल से कि कम से कम इस टीम को तो निकाला जाए। और अगर इन चीटर्स को डिस्क्वालीफाई किया जाएगा तो नंबर फाइव पे डिजर्विंग टीम है एकदम नेडेक्स ऑफिशियल्स, उनको मौका मिल सकता है टॉप फोर में आने का। अननेसेसरीली उनको फिर से लूजर्स ब्रैकेट से कम्पीट करना नहीं पड़ेगा। अब देखते हैं कब तक हो पाएगा, क्योंकि ऑलरेडी लास्ट डे है आज, कल से फिर से लूजर्स ब्रैकेट स्टार्ट होने वाले हैं। अगर इसके बाद में भी अनाउंसमेंट नहीं आती है तो यार I don't know what to say. और फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी तो यार मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।